यूज कर सकते हैं। कस्टम क्वेरी के अंदर मैंने जैसे कि आपको बताया था कि जैसे मैंने लिखा था गेट यूजर बाय सिटी या गेट यूजर बाय नेम, ऐसे ही आप यहाँ पे अपने आप से कितनी भी कस्टम मेथड्स बना सकते हैं। तो एक काम ना मैं आप लोगों को और दे रही हूँ करने के लिए, आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर पब्लिक लिस्ट क्रिएट करवाओगे, बट इसको ट्राई खुद से करना, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फाइंड बाय एज। अगर लेट सपोज मुझे किसी की एज के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड को ढूंढना है, या फिर मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर डिलीट बाय सिटी करना है, तो मैं ये भी कर सकूँ। तो ये कुछ कस्टम मेथड्स मैं डलवा रही हूँ। देखो बेसिकली होता क्या है, कस्टम मेथड्स जितने भी आएँगे यहाँ पर वो सब किस तरह से स्टार्ट होंगे, फाइंड बाय, ठीक है, फाइंड बाय के आगे कुछ भी लगा दो, डिलीट बाय, तो इसके आगे आप कुछ भी लगा सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर आप और क्या ले सकते हैं, find by, delete by and find by के अलावा यहाँ पे हम ग्रेटर देन, लेस देन इस तरह के ऑप्शंस भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या करना है आप लोगों को, इसको एक्सप्लोर करने के लिए मैंने कहा था कि एक बार इसको ट्राई करके देखना कि इसमें और आप चीजें क्या-क्या ला सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास कस्टम मेथड्स के अलावा नेम्ड क्वेरीज भी आती हैं। तो अगर आप लोगों को नेम्ड क्वेरीज का यूज करना है तो वो कैसे यूज करेंगे, एक बार उनको हम देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। पहले तो समझ लेते हैं कि नेम्ड क्वेरी क्या है और कैसे यूज हो रही है। तो देखो अगर हमें यहाँ पर नेम्ड क्वेरीज का यूज करना है तो उसके लिए सबसे पहले थोड़ा सा उसका बेसिक्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, नेम्ड क्वेरीज को एक बार चेक करोगे। तो नेम्ड क्वेरी को अगर आपको यूज करवाना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर इस चीज के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा कि नेम्ड क्वेरी का मतलब क्या होती है, जहाँ पे हम नेम्ड पैरामीटर्स का यूज करते हैं। ज्यादातर ये एज एन एनोटेशन यूज होता है जिसको आप अपने प्रोग्राम में लगा सकते हो एंड इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, डेटा को फेच करा सकते हो। अगर आपको लग रहा है कस्टम मेथड्स या फिर इनबिल्ट मेथड्स की हेल्प से आप वो काम नहीं कर पा रहे हो जो आप करना चाह रहे हो क्वेरीज की हेल्प से, तो आप यहाँ पे नेम्ड क्वेरीज का इस्तेमाल करोगे। तो बेसिकली होता क्या है, When we need to satisfy a particular condition, then we can use named queries as well in our programs. Basically named queries को हम जब यूज करते हैं तो यहाँ पर हमें काम क्या करना है और कैसे करना है इसको समझ लेते हैं पहले तो। तो देखो, नेम्ड क्वेरी को यूज करने का एक सिंपल सा तरीका है कि आप यहाँ पर इसका एक बार सिंटेक्स देख लीजिए। तो सिंटेक्स क्या है कि आप लोग क्या करेंगे, जहां पर भी आपको ये प्रोग्राम में यूज करना है, जैसे कि आप इसको सबसे पहले तो लगाओगे कहाँ पर, ये चीज ध्यान में रखना है। तो क्लास जैसे आपकी आती है एम्प्लॉय की या स्टूडेंट की, कोई भी क्लास है जो आपने एंटिटी क्लास बना रखी है, इस क्लास के टॉप में यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, at the rate named query का यूज करोगे। वन सेकेंड। तो नेम्ड क्वेरी का जब आप लोग यूज करोगे यहाँ पर, तो आपको बस करना क्या है, यहाँ पर आप लोग नेम्ड क्वेरी के लिए सबसे पहले तो ब्रैकेट के अंदर इसका नेम डिफाइन करोगे और यहाँ पर आकर आपको ये बताना होगा कि आपको इसको, आपकी जो एंटिटी है वो कौन है, जैसे एम्प्लॉय है, और डॉट लगाकर आपको क्या लिखाना है कि भाई क्या चीज ढूंढना चाह रहे हैं। तो मैंने लिखा फाइंड बाय ईमेल। तो ऐसे में एक चीज तो आपकी यहाँ पर ये आएगी। सेकंड थिंग, आपको क्या करना है, कॉमा लगाकर अपनी क्वेरी भी लिखनी है। जैसे मैं फाइंड बाय ईमेल लिख रही हूँ, ऐसे ही आप फाइंड बाय कुछ भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर रहता है। तो अगर हम यहाँ पर आ रहे हैं तो क्वेरी हमें यहाँ पर बतानी होगी। तो जैसे आप लोग एसक्यूएल में क्वेरीज लिखते थे ना, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी क्वेरीज आएंगी। आपको करना ये है कि आप यहाँ पर लिखोगे सिलेक्ट, सिलेक्ट के बाद में आप लोगों को यहाँ पर एक नेम अपने आप से लेना है, ई एस एक्स कुछ भी ले सकते हो, कोई भी, मतलब ये कह लो कि मैं यहाँ पे चलो इसका सिंटेक्स लिख देती हूँ, कैर लिखते हैं, कोई भी कैर आ जाएगा, A B C D E F, जो आपको अपनी एंटिटी के लिए डिफाइन करना है। अब क्योंकि मेरी क्लास का नाम एम्प्लॉय है, तो नॉर्मली हम जैसे हाइबरनेट में करते हैं वैसे ही यहाँ पर भी हम इसमें क्या करेंगे, क्लास के नाम से ही इसको फेच कराएंगे। एम्प्लॉय लिखने के बाद आपको यहाँ पर लेना है, जैसे कि इसका एक जो भी कैर आप बना रहे हैं, मतलब ये कह लो कि जो कैरेक्टर आप यहाँ पे लोगे ना वही सेम कैरेक्टर यहाँ पहले भी आना चाहिए, क्योंकि एक तरह से यहाँ पे हम ये बता रहे हैं कि एम्प्लॉय का शॉर्टकट क्या है। आफ्टर that यहाँ पर जब आपकी ये चीज आ जाती है तो नेक्स्ट आपको क्या लिखना है, यहाँ पर वेयर का क्लॉज लगाना है और यहाँ पे आप अपना कैर जो भी आपने पहले डिफाइन किया था, डॉट लगा के उसके साथ में अपना फील्ड का नाम लिखिए। जैसे मैं यहाँ पे ईमेल ढूंढ रही हूँ और ईमेल इक्वल्स टू करके यहाँ पे मेरे को क्वेश्चन मार्क लगाना है। अब क्वेश्चन मार्क के बाद आप कोई सीक्वेंस नंबर भी ले सकते हो और कोई अल्फाबेट भी ले सकते हो। तो मान लो मेरे को यहाँ पर कोई भी नंबर या अल्फाबेट लेना है जिसके हिसाब से मैं इस क्वेरी की पैरामीटर को पहचान सकूँ, तो वो वैल्यू आप यहाँ पे देंगे। जैसे कि मैंने वन दे दिया। तो इस तरीके से सबसे पहले तो आपको अपनी क्वेरी समझानी है कि आपको इसके अंदर क्या यूज करना है। एंड आफ्टर that आप यहाँ पर इसके ब्रैकेट को क्लोज कर दोगे और बाहर आ जाओगे। अब क्या होगा कि जब आप लोग प्रोग्राम चलाओगे तो उसके अंदर ये वाला जो मेथड है वो ऑटोमेटिकली यूज हो जाएगा। आपको बस करना क्या है कि एक तो आपको इसे कहाँ पे डिफाइन करना है ये ध्यान में रखना है। ये तो आपकी हो गई एंटिटी क्लास, ठीक है। एक तो आपको एंटिटी क्लास में लेके जाना है ये वाला पार्ट। सेकंड चीज आपको क्या करनी होगी, आपकी जो रिपोजिटरी वाली क्लास थी, जैसे मैंने आप लोगों को रिपोजिटरी का इंटरफेस बनवाया था, ठीक है, तो जो आपका इंटरफेस है उस इंटरफेस के अंदर आकर आप लोग क्या करेंगे, एक मेथड बना देंगे। जैसे मैंने बना दिया क्लास के अंदर, या फिर बेसिकली ये कह लो कि इंटरफेस बना रखा है हमने एम्प्लॉय रिपोजिटरी, और इस इंटरफेस के अंदर आप लोगों ने क्या किया हुआ है, मान लीजिए एक्सटेंड किया हुआ है जेपीए। तो जैसे मैंने आप लोगों को क्लास बनाना सिखाया था वैसे ही आप यहाँ पे बनाएँगे और इसे डिफाइन करेंगे, ठीक है। और जैसे आपकी वो यहाँ पर डेफिनेशन आ जाती थी एम्प्लॉय और उसके साथ हम डेटा टाइप दे रहे थे, वो भी देना है। एंड आफ्टर this यहाँ पर आकर आप लोग डिफाइन करोगे अपना मेथड। जैसे कि मुझे डिफाइन करना है ऊपर वाली क्वेरी के लिए public employee find by email, और फाइंड बाय ईमेल करने के बाद आप ब्रैकेट में स्ट्रिंग ईमेल बता दें। तो इंटरफेस में मेथड डिफाइन होना जरूरी है। जो नाम तुम यहाँ पर दोगे ना वही नाम यहाँ पर दोगे अगर तुम नेम्ड क्वेरी का यूज कर रहे हो तो, ठीक है। तो ये चीज मैच होनी चाहिए आप लोगों की। एंड आफ्टर this आप लोगों को पास जब ये मेथड आ जाता है तो इसके बाद आप लोग इसको अपने प्रोग्राम में यूज कर सकते हो। मतलब आपको जहाँ से भी इसे कॉल कराना है, जहाँ पर भी आप कंट्रोलर क्लास भी जैसे आप बनाते हैं कई बार, तो उसके अंदर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर इसे वैल्यू को डिफाइन करवाना होगा अपने प्रोग्राम में, and after that you can use it. तो आप लोग जो भी सर्विस क्लास बनाओगे, ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं किसके अंदर, सर्विस क्लास के अंदर।
तो सर्विस क्लास के अंदर जाके आप लोग इस डिफाइन इस, इस वाले मेथड को यूज कर सकते हो अपने प्रोग्राम के लिए और इसको उठा के प्रोग्राम को यूजर को दे सकते हो। जैसे कि अगर मान लो मैं सर्विस वाली क्लास में आ जाऊँ, जहाँ पर हमने क्या किया था एक तरह से, जैसे आपको याद होगा कि जब हम सर्विस क्लास बना रहे थे तो सर्विस क्लास के अंदर हमने मान लो मैंने इसको बना दिया एम्प्लॉय सर्विस। अब अगर मान लो एम्प्लॉय सर्विस के अंदर मुझे क्या करना है, मुझे इस मेथड का यूज करवाना है ताकि मैं इससे रिजल्ट गेट करके यूजर को प्रोवाइड कर सकूँ, कंट्रोलर क्लास को दे सकूँ। तो आपको क्या करना होगा, सर्विस क्लास के अंदर जाना है और सर्विस क्लास के अंदर जाके इसका मेथड बनाना है, ठीक है, ताकि आप इस प्रोग्राम को यूज कर सको। अच्छा देखो एक और चीज आपको, चलो मैं, मैं बताऊँगी लेकिन उसके बाद बताऊँगी, पहले आप इस चीज को कंफर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम लोग जब भी कोई इंटरफेस बनाते हैं तो हम उसको क्या करते हैं, यहाँ पर ऑटो वायर कर लेते हैं। तो आप लोग एम्प्लॉय रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट बनाओगे, क्योंकि आपको एम्प्लॉय रिपोजिटरी का क्या चाहिए, मेथड चाहिए यहाँ पर, और फिर इसको आप लोग एट द रेट करके ऑटो वायर्ड जरूर करोगे। तो जब आपका ये ऑटो वायर्ड हो जाएगा तो ऑटो वायर्ड होने के बाद आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आकर इसका मेथड यूज करवा सकते हो। जैसे कि मान लो मेरे को क्या करना है, पब्लिक वॉइड, मैंने एक मेथड बना दिया फाइंड रिकॉर्ड बाय ईमेल, और मैं यहाँ पर एक यूजर से ईमेल को रिसीव कर रही हूँ, ठीक है। तो जब मेरे पास ये वाला वैल्यू आ जाएगा तो मुझे बस ये करना होगा कि मुझे यहाँ पर यूजर की वैल्यू को गेट करा के उसके अकॉर्डिंग अपना काम करवाना है, ठीक है। या फिर आप ये भी कर सकते हो, आप यहाँ पर ईमेल ना देकर, ठीक है, इसके बगैर भी काम करवा सकते हो। तो आप लोगों को बस कोड क्या करना होगा यहाँ पर वो देख लेते हैं। जैसे कि अगर मान लो मैं यहाँ पर आती हूँ और यहाँ पर क्या कोड लिखती हूँ, जैसे कि सबसे पहले तो employee EMP equals to get employee. अब गेट एम्प्लॉय क्या है, गेट एम्प्लॉय कोई भी मेथड हो सकता है जो आपने हो सकता है पहले डिफाइन किया हो, in which we are getting an employee data. मतलब ये जो गेट एम्प्लॉय मेथड मैं बनवाऊँगी, ये मेथड क्या होगा, it is also an custom method ठीक है, it is also an custom method जो कि हमें ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। तो गेट एम्प्लॉय मेथड जो है which returns the object of employee, या फिर हो सकता है आपके पास यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट रिटर्न हो जाए, मतलब आपको इतना करने की जरूरत नहीं ना पड़े। तो दो चीजें हैं, या तो आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट ले लो ब्रैकेट के अंदर एज अ पैरामीटर, या फिर आप यहाँ पर इसको कोई मेथड बनाओ और उसी से गेट करवा लो। तो दोनों काम हो सकते हैं। एंड आफ्टर that आपको क्या करना होगा, ये वाला जो वैल्यू आ रहा है इसको आप ने जो ऊपर ऑब्जेक्ट बनाया उसकी हेल्प से ई आर डॉट सेव करके इसे क्या कर दीजिए, सेव भी करा दीजिए, ताकि ये वैल्यू सेव रहे, ज्यादा से ज्यादा अपडेट भी हो जाए। एंड आफ्टर that यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर आके आप लोगों को अगर इस ऑप्शन के थ्रू किसी भी रिकॉर्ड को फाइंड आउट करना है तो इसको आप यूज करके यूजर को प्रोवाइड कर सकते हो। या फिर चलो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा इजी फॉर्मेट में बनाती हूँ फिलहाल मैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो थोड़ा सा समझ के करते हैं। तो फाइंड रिकॉर्ड बाय ईमेल जब हम यहाँ पे ले रहे हैं तो हमने यहाँ पर क्या लिया, स्ट्रिंग में ईमेल यूजर से ले लिया। एंड आफ्टर this जब आप यहाँ पर आओगे तो आप लिखोगे E R dot find by email, और यहाँ पे आप लोग ईमेल को यूजर को प्रोवाइड करोगे सो that कि वो आपको क्या कर सके, इसका रिकॉर्ड गेट करके दे सके। तो जब आपके पास रिकॉर्ड आएगा तो आप उसको यहाँ पर ऑब्जेक्ट में सेव करवा लोगे और जो भी वैल्यू आएगी उसे यूज करने के लिए हम यहाँ पे फिर आगे का काम भी कर सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे क्या करें, एम्प्लॉय, वन सेकेंड, एम्प्लॉय में E R dot find by email कर दीजिए। जब रिकॉर्ड आ जाए तो इस मेथड को मान लीजिए मैंने वॉइड की जगह एम्प्लॉय दे रखा है तो ये अपने आप ही काम करवा देगा। And after that E M P को रिटर्न करवा देते हैं। बाकी तो आप कंट्रोलर क्लास में जाएँगे तो वहाँ पर आपको बस ईमेल गेट करवाना है और ईमेल गेट करा के उसको यहाँ से भेजना है। तो बेसिकली ये काम कैसे कर रहा है आप इसको ध्यान से देख सकते हो कि अगर आपको कस्टम क्वेरी बनानी है तो उस केस में आपको एंटिटी क्लास में क्वेरी को डिफाइन करना पड़ेगा ऐसे, ठीक है, जिसमें आप अपना मेथड भी बताओगे किस मेथड से एसोसिएट करना है, और उसके बाद आप इसमें क्वेरी भी बताओगे कि जब भी ये मेथड कॉल हो ये वाली क्वेरी चलानी है। ओके, तो डॉलर वन की जगह पे ये अपने आप फर्स्ट वैल्यू ले लेगा जो भी आपके प्रोग्राम में जाएगी।
मतलब जो वैल्यू एक तरह से ये कह लो कि इस मेथड के अंदर जो मैंने नीचे बनाया था अभी मेथड, इस मेथड में हम ये वाला जो वैल्यू दे रहे हैं ये हमारा पैरामीटर वन है, जो क्वेश्चन मार्क वन है उसकी जगह पे ये वाली वैल्यू चली जाएगी एंड रिकॉर्ड फाइंड होके यहाँ पे आ भी जाएगा। तो अगर मान लो आप यहाँ पर क्वेरी जब चला रहे थे, लेट्स सपोज आपने यहाँ पे लिया था where char dot email equals to one, लेकिन आप ये चाह रहे थे कि भाई जो भी रिकॉर्ड्स आ रहे हैं ना उसमें से एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का रिकॉर्ड चाहिए, तो आप ये भी करके रख सकते हैं। हो सकता है जो भी जो भी मतलब इंफॉर्मेशन फेच कर रहा है वो एक पर्टिकुलरली मतलब लो लेवल का एम्प्लॉय है और उसकी कुछ रिस्ट्रिक्शन भी हो सकती है। तो ऐसे केसेस में आप क्या चाहेंगे कि वो अपर लेवल की ज्यादा इंफॉर्मेशन ना निकाल सके, तो उसमें आप क्या करते हो, क्वेरी को अपने हिसाब से लगाते हो। जैसे कि सिलेक्ट कर दिया C from employee char where char dot employee. अब मैं ना इसको कैर की जगह पे क्या करती हूँ, थोड़ा सा आपको इम्प्रूव्ड वर्जन दिखाती हूँ इसका। बेसिकली हमें ये करना था, ठीक है। एंड आफ्टर that जब आपके पास यहाँ पर रिकॉर्ड आ जाता है तो मान लीजिए आपने लिखा कि where employee equals to one and department ID is equal to, let suppose मैंने यहाँ पे वन जीरो वन ही लगा रखा है, ठीक है। तो अब क्या रहेगा कि जिसका डिपार्टमेंट वन जीरो वन होगा सिर्फ उसी का रिकॉर्ड निकल कर आएगा, मतलब उसी में से उसका अंदर से एम्प्लॉय का ईमेल निकलेगा, जो भी वैल्यू आएगी तो एम्प्लॉय का रिकॉर्ड निकलेगा ईमेल के अकॉर्डिंग, तभी जब डिपार्टमेंट क्या होगा वन जीरो वन होगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो ना, नेम्ड क्वेरी बना सकते हो, उसको रिपोजिटरी में डिफाइन करो और फिर सर्विस क्लास में उसको डेटा प्रोवाइड करो और उससे डेटा गेट करके यूज कर लो। तो ये होता है आपका बेसिकली नेम्ड क्वेरी। क्लियर है यहाँ तक कॉन्सेप्ट? किसी को कोई कंफ्यूजन है इसमें? ओके, चलो एक काम करते हैं, इसको ना जरा अपने प्रोग्राम में अप्लाई करके भी देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम एक अ, बनाएँगे मेथड जिसको हम एज अ नेम क्वेरी के लिए यूज करते हैं। तो जो हमारी कल वाली क्रेड एपीआई बनी हुई है इसी के अंदर आ जाओ, एसआरसी में जावा में चले जाओ और यहाँ पर आपकी जो एंटिटीज क्लास है उसमें हमारे पास यूजर डॉट जावा है। इस यूजर डॉट जावा में आ जाते हैं और यूजर डॉट जावा में आके यहाँ पर हम क्या बनाएँगे, एक क्या बनाते हैं, नेम्ड क्वेरी के लिए ऑप्शन देखते हैं। लेकिन चलो पहला शुरुआत जो है वो कहाँ से करते हैं, रिपोजिटरी से करते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे कस्टम मेथड बनाना है। तो हमारे पास ना यूजर के अंदर कितनी वैल्यूज है, एक दो तीन चार। तो चलो मैं यहाँ पर एक काम करती हूँ, मुझे चाहिए सिटी के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड, लेकिन मेरी ये भी ऑप्शन है कि उन्हीं रिकॉर्ड्स को देखा ना देखा जाए जिनकी एज जो है वो ट्वेंटी फाइव से ऊपर है। ठीक है, तो मैं यूजर से ये नहीं पूछूँगी कि जिसकी आपको कितनी एज से बड़े वाले रिकॉर्ड चाहिए, ये बाय डिफॉल्ट रहेगा। ठीक है, लेकिन सिटी जो है वो हम यूजर से लेंगे। ऐसा करने के लिए यूजर रिपोजिटरी में आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम अपना मेथड बनाते हैं। तो मुझे यहाँ पर एक कस्टम मेथड चाहिए था, पब्लिक। अब मैं यहाँ पर क्या गेट करवा रही हूँ, यूजर। ठीक है, तो यूजर ले लिया, लेकिन अगर मैं सिटी के अकॉर्डिंग ढूंढ रही हूँ तो मेरे पास मल्टीपल रिकॉर्ड्स भी आ सकते हैं। तो चलो इसके अंदर भी हम लिस्ट ही ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया इसके अंदर फाइंड बाय सिटी, या फिर हम लिख देते हैं find record by city. Spring हमने ले लिया सिटी। तो ये मेरा एक कस्टम मेथड बन गया। अब ये जो कस्टम मेथड है इसका नाम ना मैं यहाँ से क्या कर लेती हूँ, कॉपी करके रख रही हूँ। कॉपी करके क्यों रख रही हूँ, क्योंकि यूजर क्लास में आके हमें क्या करनी है, अपनी नेम्ड क्वेरी डिफाइन करनी है। तो आप यहाँ पे आइए क्लास से जस्ट पहले यहाँ पे अपनी नेम्ड क्वेरी बनाइए। ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आकर अपनी नेम्ड क्वेरी को डिफाइन करना है। तो जब आप लोग यहाँ पर नेम्ड क्वेरी को डिफाइन करोगे तो उसके अकॉर्डिंग आपका काम हो जाएगा। तो नेम्ड क्वेरी के लिए हम लेंगे यहाँ पर इसे, और नेम्ड क्वेरी लेने के बाद नेम इक्वल्स टू करके यहाँ पर आप क्या लेंगे, यूजर डॉट, यहाँ पर आप कर दीजिए अपना मेथड का नाम जो आपने मेथड बनाया था वहां पे, find records by city. And after this यहाँ पे हम लगा देते हैं इसमें ही क्वेरी। तो क्वेरी क्या लगानी है वो देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा select U from user U where city equals to question mark one parameter देंगे and age greater than equal to twenty five. तो एज वाला तो मैंने डिफॉल्ट रखा हुआ है कि जिसकी एज पच्चीस से ऊपर है सिर्फ उसी की सिटी मिलेगी, मतलब उन्हीं के रिकॉर्ड्स मिलेंगे अगर सिटी वाइज फाइंड कर रहे हैं तो। ठीक है, तो ये चीज हमने यहाँ पर सेट करके रख दी। अब जब आपका ये वाला वैल्यू सेट हो गया यहाँ पर, मतलब पहला काम क्या किया कि रिपोजिटरी में जाकर मेथड डिफाइन किया।
दूसरा काम क्या किया, यूजर क्लास के अंदर आकर जो हमारी एंटिटी क्लास है इसमें आकर हमने अपनी नेम्ड क्वेरी बना दी, जिसमें हमने क्लास का नाम, साथ में मेथड का नाम, क्वेरी जो हमने अपने हिसाब से डिफाइन की है, और बस इतना काम करना है एंड that's it, हमारा काम हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको सेव कर देते हैं। एंड सेव करने के बाद मैंने क्या बताया था कि थर्ड में लगा दिया और इसको कहाँ लगा दिया हमने, एंटिटी क्लास में भी लगा दिया। अब आ जाते हैं कहाँ पर, सर्विस क्लास में। यहाँ आकर हम लोग अपना प्रोग्राम बनाएंगे और इसका यूज भी करेंगे। तो अभी हम लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, अपने सर्विस क्लास में आते हैं, यूजर डाओ में। यहाँ आने के बाद क्या करना है, मेथड को यूज करेंगे। आप लोग यहाँ पर क्या लेंगे, इसके अंदर अपना मेथड डिफाइन कर लीजिए। जैसे कि मैंने लिख लिया पब्लिक वॉइड या फिर public list user fetch records by city. String में हम यूजर से सिटी को गेट करा लेंगे। और यहाँ पर आके हमें क्या लेना है, यहाँ पे लाके हमें अपना मेथड का यूज करना है। तो जो भी मेथड आपने क्रिएट किया है उसे यूज करेंगे। तो हम लिख देते हैं E R dot, sorry E R नहीं था, हमने क्या बनाया था यहाँ पर, U R. You are dot करके हम लिख देते हैं यहाँ पर फाइंड बाय या फिर फाइंड रिकॉर्ड्स बाय सिटी, और इसमें हम अपनी सिटी की वैल्यू को प्रोवाइड करेंगे। ये हमें एक लिस्ट प्रोवाइड कर देगा एंड, uh, जो भी रिकॉर्ड्स आएंगे उसे हम यहाँ से क्या कर देंगे, भेज देंगे। तो यहाँ से आप लोग क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे रिकॉर्ड्स। तो मेथड आ गया यहाँ पर, तो जो क्वेरी है उसके अकॉर्डिंग काम करेगा। अब इसके बाद जब ये वाला काम भी हो जाएगा तो अब हम आ जाते हैं कहाँ पे, कंट्रोलर में। तो जो हमने कल कंट्रोलर क्रिएट किया था ना अलग से, I am coming into that one. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपना मेथड बनाएंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, रिस्पॉन्स एंटिटी में क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, एक लिस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, किसकी, यूजर की। और यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, गेट बाय सिटी, और यहाँ पे हम लगा देते हैं at the rate path variable, और यहाँ पे लगाएंगे स्ट्रिंग सिटी।
फिर रिटर्न लगा के क्या लगाना है, रिस्पॉन्स एंटिटी डॉट ओके, और ओके में यू डाओ डॉट करके हमें क्या लिखना था, फाइंड बाय सिटी या फेच रिकॉर्ड्स बाय सिटी। इस वाले मेथड को कॉल करेंगे जो हमें रिकॉर्ड्स रिटर्न कर देगा। तो दैट्स इट, हमारा काम हो गया। तो हमें क्या करना था, कस्टम क्वेरी को डिफाइन करना था। तो कस्टम क्वेरी को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले हम गए रिपोजिटरी में, अगेन देख लेते हैं। तो हमने ये कस्टम मेथड डिफाइन किया। आफ्टर that हमने इसे क्या किया, यूजर क्लास के अंदर नेम्ड क्वेरी को डिफाइन किया। थर्ड, हमने डाओ क्लास में आके अपना मेथड लिया जिसके अंदर से हमने मेथड के लिए वैल्यू को गेट कराया। एंड आफ्टर दैट हम आ गए कहाँ पे, कंट्रोलर क्लास के अंदर, जहाँ पे हम लोग ने अपना मेथड बनाया है और उसे यहाँ से रिस्पॉन्स में ऐड करके भेज दिया वैल्यू को। इसके बाद यहाँ पे आप क्या लगाएंगे, गेट की मैपिंग लगा लीजिए। तो मैं लगाती हूँ at the rate get mapping, और यहाँ पे हम लगा देते हैं सर्च, ठीक है। और यहाँ पे हम अगर मान लो मैंने सिटी ही दिया सिर्फ, तो प्रॉब्लम आ जाएगी क्योंकि एक ही जैसे दो पैटर्न नहीं हो सकते। इसीलिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हम इसको लगा देते हैं, या तो आप यहाँ पे वैल्यू बदल दीजिए, तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ सर्च सिटी और यहाँ पे ब्रैकेट्स में सिटी ही डाल देते हैं। तो ये क्या करेगा, इसी के अकॉर्डिंग काम करेगा। सेव कर दो एंड आफ्टर दैट आप आकर एक बार अपना प्रोग्राम रन करके देखो कि ये कितना चलता है या नहीं चलता, या एक्सेप्शन आती है तो क्या आती है। तो इसको रन करेंगे सबसे पहले। ऑलराइट, तो हमारा प्रोजेक्ट शुरू हो गया, रन कर रहा है। अब इसका पोर्ट नंबर I think 8084 ही था, यस। और अब आ जाते हैं कहाँ पे चलते हैं इसके अंदर, चलिए ब्राउजर पे खोलते हैं इस पर। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप लोग अगर इसको किसी भी ब्राउजर पे ले जाके खोलते हैं तो यहाँ पे, और यहाँ पर आकर हम लोग ले लेते हैं H T T P local host colon eight zero eight four slash, हमने क्या लिया था, सर्च सिटी स्लैश, अब मान लो मैंने दिया दिल्ली, अब अगर इसको वहां पर दिल्ली का कोई रिकॉर्ड मिलेगा तो ये शो कर देगा, अगर नहीं मिलेगा तो डेफिनेटली कोई रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि देखो क्वेरी तो चली है, यहाँ से क्वेरी फायर हुई है, पर यहाँ पर हमारे पास अगर रिजल्ट नहीं आ रहा है which means कि दिल्ली का वहां पे कोई रिकॉर्ड इसको नहीं मिला है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा वैल्यू को चेंज करते हैं, क्योंकि देखो मैंने एज का भी लगाया हुआ था फैक्टर, तो मैं यहाँ लगाती हूँ, देखती हूँ गुड़गांव हरियाणा, तो देखिए गुड़गांव हरियाणा का एक रिकॉर्ड मिल गया जिसकी एज 25 से ऊपर थी, ठीक है। तो रिजल्ट आ रहा है ये, जिसमें एक रिकॉर्ड है 26 जिसकी एज है, ठीक है, कविता शर्मा जो गुड़गांव हरियाणा से है। लेकिन अगर आप इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सर्च वाला पैरामीटर लगाते ना, सी सिर्फ सिटी वाला जो इससे पहले वाला मेथड था, वो भी हमें गुड़गांव हरियाणा का ही रिकॉर्ड रिटर्न कर रहा है, लेकिन उसके अंदर हमारे पास सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, इवन जिनकी एज 26 से नीचे है, क्योंकि उसके अंदर हमने क्या नहीं लगाया था, हमने अपना वो पैरामीटर नहीं लगाया था and age greater than less, greater than equal to 25 वाला, ठीक है। तो क्यों हमने यहाँ पर नेम्ड क्वेरी यूज करी है, इस वजह से क्या हो रहा है भाई, नॉर्मल वाले में तो सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं जो भी उस सिटी को मैच कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो हमारी नेम्ड क्वेरी है, क्योंकि हमने उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज कर दिया था एज के अकॉर्डिंग भी, तो यहाँ पे उसी के अकॉर्डिंग वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, इसी तरह से कस्टम क्वेरीज बना सकते हो, नेम्ड पैरामीटर नेम्ड क्वेरीज बना सकते हो और उनकी हेल्प से अपने पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स को गेट भी करा सकते हो। क्लियर है इतना? ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपना वर्क कर पाएंगे। तो this is called named query. इसको भी आप लोग अपने आप से बनाकर देखोगे और ये चेक करोगे कि कैसे बनाना है, कैसे इसको यूज करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका नेम्ड क्वेरी का फीचर। अब ऐसे ही यहाँ पर ना आपके पास एक और ऑप्शन भी आती है जिसका आप अपने प्रोग्राम्स में बड़े आराम से यूज कर सकते हो। एक होती है कस्टम क्वेरी। कस्टम क्वेरी के अंदर आप अपनी कस्टमाइज्ड क्वेरीज का यूज करते हो, और एक और आ जाती है जिसको हम बोलते हैं बेसिकली, यहाँ पर हमारे पास।